Hello student, how are you? Again you're most welcome on your YouTube channel Chemistry Plus Academy. आज की क्लास में जो टॉपिक डिस्कस करेंगे that is the secondary cell and the corrosion. These are the very very important topic. और आज की जो टॉपिक को डिस्कस करने से पहले हम रिकॉल करते हैं हमारे लास्ट लेक्चर को। हमने लास्ट लेक्चर में क्या क्या डिस्कस किया था देखिएगा। हमने वहां पर एक तो टॉपिक डिस्कस किया था प्राइमरी सेल। आपको पता है प्राइमरी सेल का मीन्स क्या होता है। प्राइमरी सेल ऐसे सेल होंगे जिनको आप वापस चार्ज नहीं कर सकते। एक बार आपने यूज किया कंप्लीटली इसमें जो क्या होगी केमिकल एनर्जी का इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्जन हो जाएगा और आफ्टर यूजिंग ये डेड हो जाएंगे। इसके बाद इनको हम यूज नहीं कर सकते। इसके बाद हमने इसके दो टाइप डिस्कस किए थे। एक तो आपका था ड्राई सेल, इसका हमें पूरा कंस्ट्रक्शन किस टाइप से इसकी फीचर्स होती है वो हम डिस्कस किया था। एक हमारा टॉपिक था मरकरी सेल, तो ये हमने इसमें डिस्कस किया था। इसके बाद हमारा टॉपिक था that is the fuel cell. आपको पता है फ्यूल सेल क्या होते हैं, जो फ्यूल्स होते हैं उसकी जो एनर्जी होती है इसको कंबसन करेंगे फ्यूल को, तो उससे जो केमिकल एनर्जी जनरेट होगी उसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं, that is the fuel cell. यहाँ भी हमने दो टाइप के डिस्कस किए थे, एक तो था हाइड्रोजन ऑक्सीजन फ्यूल सेल, एक हमारा टॉपिक था हाइड्रोकार्बन ऑक्सीजन फ्यूल सेल। तो यहाँ तक हमने लास्ट लेक्चर को डिस्कस किया था। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमारा important topic that is the secondary cell and the corrosion. अब देखिएगा आज की जो क्लास है या फिर आज का जो लेक्चर है हमारा Electrochemistry टॉपिक का लास्ट लेक्चर होगा। आज हम Electrochemistry चैप्टर को कंप्लीट करने जा रहे हैं। हमने टोटल मिला के ये इसका टेंथ लेक्चर है। पहले से नौ लेक्चर हमने अपने channel chemistry plus academy पर अपलोड कर दिए हैं। यदि आपने इनमें से कोई भी वीडियो वॉच नहीं किया, आपसे मिस हो गया, तो आप YouTube channel chemistry plus academy पर वहाँ पर जाकर इसकी प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ Class 12 जो chemistry की प्लेलिस्ट में जाकर उन वीडियो को वॉच कर सकते हैं। वहाँ already solution chapter, surface chemistry chapter के भी वीडियो अपलोड किए गए हैं, तो उन सारे वीडियो को आप वहां से वॉच कर सकते हैं। इसके बाद हमने Class 11 के लिए भी प्लेलिस्ट बनाई है, तो वो हमने स्टार्ट कर दी है वीडियो वगैरह, वहां से भी आपको किसी वीडियो को वॉच करना तो वहां से आप वहां पे देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं हम नाउ Secondary Cell. देखिएगा प्राइमरी सेल में क्या था कि जिनको हम वापस से रिचार्ज नहीं कर सकते, it means वहाँ आपने एक बार यूज किया, एक बार यूज करने के बाद डेड हो जाते हैं, इनका कोई यूज नहीं होता है, उसके बाद बाहर आपको थ्रो आउट करना पड़ता है। But in the case of the secondary cell, these are the cells which can be recharge on the passing electric current. इसका मतलब क्या हुआ, एक बार सपोज ये अ, इनका जो इलेक्ट्रिसिटी इसमें के अंदर ख़त्म हो जाती है, इसको वापस चार्ज कर सकते हैं इसमें इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो करके, तो आप इनको बार बार यूज कर सकते हैं। तो these are the secondary cell. आपको पता होगा इन्वर्टर होता है हमारे घर में, उसकी battery होती है, उसको हम बार बार चार्ज करते हैं ना। जैसे ही हमने लाइट सोर्स उसको देते हैं तो वो चार्ज हो जाती है, जैसे लाइट हमारे वहाँ पर करंट यहाँ पे खत्म हो जाता है तो वहाँ से क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी उसमें पास होती है। तो this is the type of the secondary cell. इसी टाइप से क्या होता है कि हमारे मोबाइल की battery होती है, उसको हम बार बार चार्ज करते हैं ना, that is the secondary cell. इसी टाइप से आपने देखा होगा बाइक होती है उसमें battery होती है, कार में battery होती है, सारी की सारी बैटरीज क्या होती है Secondary Cell के अंतर्गत हम इसको डिस्कस करेंगे। तो these are also known as the storage cell और accumulator because electrical energy can be stored in them, क्योंकि ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी को स्टोर करते हैं ना अपने आप में, इसलिए इसका नेम क्या हो गया, storage cell भी इसको हम कह सकते हैं। Generally these are two types, first is the lead acid storage cell, second is the nickel cadmium storage cell. अब देखिएगा ये जो Lead-acid storage cell जो होती है ना, जो हमारे घर में इन्वर्टर है उसकी battery में होता है, और जैसे कि हमारे जो बाइक होती है, कार होती है, उनकी battery वगैरह होती है ना, वो सारे के सारे कौन सी होती है, Lead-acid storage cell होता है। एक हम बात करते हैं निकल कैडमियम storage cell, वो क्या होता है कि जैसे कि हमारे मोबाइल की battery आप जानते हो, तो मोबाइल की जो battery है उसमें क्या होता है, निकल कैडमियम होता है। तो ये इलेक्ट्रोड हम यूज करते हैं वहां पर। तो ये दो टाइप की battery को हम डिस्कस करेंगे। तो first is the lead acid storage cell. देखिए it is used in the automobile and inverters. मैंने भी आपको बताया भी था, ऑटोमोबाइल्स का मीन्स होता है जैसे कि कार हो गया आपका, बाइक्स हो गया, इनमें इन्वर्टर का मीन्स जो हम घर में यूज करते हैं ना, तो वो that is the inverter. इन सब की battery में क्या होता है, Lead-acid storage cells use होते हैं। जनरली क्या होता है, कोई भी एक इंडिविजुअल सेल का वोल्टेज जो होगा या पोटेंशियल की बात करते हैं वो टू वोल्ट होगा। तो आप इसके अंदर क्या होता है, टू टू वोल्ट की बहुत सारी जो सेल्स को आपस में जॉइंट करके, आपस में इसको कंबाइन करके डिफरेंट डिफरेंट टाइप के वोल्टेज की battery को आप कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। Therefore three और six such, uh, cells are joined in the series to get a six volt और बारह वोल्ट या ट्वेल्व वोल्ट battery. तो आप इसमें क्या कर सकते हैं, हमें पता है कि एक सेल का जो वोल्टेज होता है, पोटेंशियल होता है, दो वोल्ट होता है। अब आप क्या करेंगे, आपको सपोज सिक्स वोल्ट की चाहिए तो आप थ्री सेल यूज कर लीजिएगा, ट्वेल्व वोल्ट की चाहिए तो आपको सिक्स सेल यूज कर लीजिएगा। तो इस टाइप से क्या डिफरेंट डिफरेंट नंबर्स में आप सेल्स को कंबाइन करके, ज्वाइंट करके डिफरेंट डिफरेंट वोल्टेज की battery को आप इसके अंदर बना सकते हैं। ठीक है, अब देखिए इसमें एनोड क्या होता है, कैथोड क्या होता है, कौन सा हम इलेक्ट्रोलाइट यूज करते हैं, क्योंकि आपको पता है जितने भी इलेक्ट्रोकेमिकल सेल हमने डिस्कस किए हैं वहां पर क्या होता है, एनोड होगा, कैथोड होगा, इलेक्ट्रोलाइट का सॉल्यूशन होगा, एनोड पर ऑक्सीडेशन, कैथोड पर रिडक्शन। इसके बाद हम इसकी इलेक्ट्रोकेमिकल सेल रिएक्शन को डिस्कस करेंगे। तो अब देखिए, anode generally consist of a number of plates joint in the parallel. इसका मतलब क्या है, पैरेलल प्लेट्स होगी एनोड्स के अंदर, each plate is a grid of lead filled with the finely divided spongy lead. इसका मतलब क्या है, जो लेड की जो पैरेलल प्लेट होगी उस लेड की पैरेलल प्लेट में क्या होगा, इसके अंदर स्पॉन्जी लेड क्या होगा, इसके अंदर भरा हुआ मिलेगा आपको, जो कि फाइनली डिवाइडेड मतलब इसको बारीक बारीक पीस के आपने इसके पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट किया लेड को, उसी को हमने लेड की जो ग्रिड है, ग्रिड मतलब पतली पतली लेयर होगी इस लेड की, उसके अंदर फिल कर देते हैं, और इनकी जो पैरेलल लेयर होती है वो क्या होती है, एनोड होती है। इसका मतलब एनोड किसका बना हुआ है, इसका लेड का बना हुआ है।
Cathode also consist of an equal number of plates connected in the parallel. इसका मतलब क्या है कि कैथोड भी है ना, उसमें भी क्या होती है, बहुत सारी प्लेट्स होगी, तो जितनी प्लेट्स एनोड में उतनी प्लेट्स किसमें होगी, कैथोड में होगी। इसका मतलब number of plates of anode and cathode is equal. Okay, each plate is a grid of lead filled with the PbO2 lead oxide. अब देखिएगा एनोड में क्या था, लेड की ग्रिड थी, उसमें आपने स्पॉन्जी लेड को फिल किया था, but in the case of cathode वो भी लेड की ग्रिड है, लेड की प्लेटेस होगी, लेकिन उसमें क्या लेड ऑक्साइड को आपने क्या किया, फिल किया है। तो दोनों में बेसिक डिफरेंस इतना ही होता है। Okay, these plates are alternatively arranged and separated by thin perforated plastic और फाइबर ग्लास शीट। इसका मतलब क्या है कि प्लेटेज है ना, इनको आपने अल्टरनेट अरेंज करेंगे, एक एनोड रहेगा फिर कैथोड, फिर वापस एनोड फिर कैथोड, इस टाइप से क्या होगा, अल्टरनेट इसको अरेंज करेंगे and separated by thin perforated plastic और फाइबर ग्लास शीट। इसका मतलब क्या है कि प्लेटें है ना, इनके बीच में क्या होगा, एक प्लास्टिक की शीट होगी या फिर फाइबर ग्लास की क्या होगी, शीट होगी, इससे क्या होगी, ये सेपरेट रहेगी, आपस में कनेक्टेड नहीं रहेगी। Okay, the electrolyte is 38% H2SO4 taken in the plastic और हार्ड रबर वेसल। आपने देखा इन्वर्टर की battery कितनी जो हार्ड होती है, इसमें प्लास्टिक का पूरा कवर होता है, पूरा रबर का कवर होता है ना, उसमें क्या होता है कि प्लेटें होती है एनोड कैथोड की, बीच में क्या होती है इसके अंदर वो प्लास्टिक की जो सीट्स होती है, इसके बाद पूरे के पूरे हार्ड रबर वेसल या प्लास्टिक की जो पूरा कवर होता है ना, उसमें क्या करते हैं हम 38% H2SO4 का सॉल्यूशन यूज करते हैं जो कि इलेक्ट्रोलाइट की तरह एक्ट करता है। तो इस टाइप से क्या होता है, Lead-acid storage cell का क्या होता है, कंस्ट्रक्शन होता है, इस टाइप से इसका स्ट्रक्चर वगैरह होगा। अब देखिए इसमें आप डायग्राम को देखिएगा, आप डायग्राम में देख सकते हैं ये पूरा का पूरा क्या है, कंटेनर है, इसको वेसल्स कहेंगे, तो प्लास्टिक का बना होता है। इसके अंदर देखिए ये लेड है, उसकी ग्रिड है, ये लेड की ग्रिड ये है देखिएगा, तो ये सारे के सारे क्या है, एनोड है, ठीक है, आप देख सकते हैं इसमें क्या लेड, स्पॉन्ज लेड इसके अंदर फिल किया हुआ है। इसके बाद में देखिए ये वाली ब्लू वाली लेड देखिएगा, ये क्या है, ये भी लेड की ग्रिड है, इसमें क्या है, लेड डाइऑक्साइड, मतलब PbO2 का इसके अंदर क्या है, पेस्ट इसके अंदर भरा हुआ मिलेगा आपको। और बीच में क्या है, ये प्लास्टिक की शीट्स है जिससे इन दोनों को क्या किया गया, सेपरेट किया गया। और आपको पता है एनोड पे चार्ज माइनस, कैथोड पे चार्ज क्या होगा इसके अंदर प्लस होगा। तो ये नेगेटिव पोल, ये पॉजिटिव पोल, battery के दो पोल होते हैं, आपको पता ही है ना। तो अब इसके बाद देखिएगा ये पूरा का पूरा नहीं, यहाँ पर इलेक्ट्रोलाइट किसका है, 38% सल्फ्यूरिक एसिड, आप देख सकते हैं 38% सल्फ्यूरिक एसिड को आप यहाँ पर एज इलेक्ट्रोलाइट यूज करोगे ना, तो इस टाइप से कंप्लीट सेल को हम कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं, देखिएगा ये लेड की प्लेटें हैं ना, ठीक है, ये लेड की प्लेट है इसके अंदर, जो स्पॉन्जी लेड यहाँ पे फिल है, ये लेड की प्लेट यहाँ पे देखिएगा, इसके अंदर क्या है, PbO2 यहाँ पर फिल किया गया है। तो अल्टरनेट होगी, एक एनोड फिर कैथोड, फिर एनोड फिर कैथोड, इस टाइप से अल्टरनेट प्लेटें होगी। इसके बाद देखिएगा ये 38% H2SO4 यहाँ पे यूज हम कर रहे हैं, जो कि इलेक्ट्रोलाइट की तरह एक्ट कर रहा है। तो इस टाइप से इसका पूरा कंस्ट्रक्शन हम कर सकते हैं। I think आप समझ रहे हैं। इसके बाद आप देखिएगा इसमें क्या-क्या केमिकल रिएक्शंस होती है, एनोड पे क्या होगा, कैथोड पे क्या होगा, कंप्लीट सेल रिएक्शन क्या होगी, इसको हम डिस्कस करेंगे यहाँ पर। ओके, तो आप देखिए सेल रिएक्शन एट एनोड, और आपको पता है एनोड पर हमेशा क्या होगा, ऑक्सीडेशन होता है। ओके, it means क्या होगा, एनोड किसका बना हुआ है, क्योंकि लेड की जो ग्रिड है ना, लेड की ग्रिड में क्या फिल किया हुआ है इसमें हमने, वो किया स्पॉन्जी लेड फिल किया हुआ है, और आपको पता है इसके अंदर लेड फिल है। तो अब इस लेड के साथ क्या होगा, H2SO4 react करेगा तो क्या होगा, H2SO4 का कौन सा आयन है, सल्फेट आयन। सल्फेट आयन कहाँ से मिला आपको, H2SO4 से मिले, ठीक है ना। तो ये रिएक्शन करने पे क्या होगा, यहाँ पर देखिए PbSO4 में कन्वर्जन हो गया लेड का, और आप यहाँ पर देख सकते हैं साथ में इलेक्ट्रॉन्स रिमूव हुए कहाँ से, इस SO4 2- से। तो आप देख लीजिएगा Pb यहाँ पर जीरो स्टेट में है, लेड यहाँ पर क्या है, प्लस टू स्टेट में है। इसका मतलब यहाँ पर लेड का लेड सल्फेट में क्या हो गया, ऑक्सीडेशन हो गया। इस टाइप से हम इसको देख सकते हैं। ओके, इसके बाद देखिएगा कैथोड पे क्या रिएक्शन हो रही है। कैथोड पे क्या था, ग्रिड के अंदर लेड ऑक्साइड था, यहाँ पर भी क्या होगा, SO4 2- reaction करेंगे, साथ में H plus, और ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से यहाँ ट्रांसफर हो जाएँगे। इससे भी क्या बनेगा, PbSO4 का सॉल्यूशन बनेगा, साथ में क्या है, वाटर मॉलिक्यूल। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ जो PbO2 जो था, PbO2 में लेड पर चार्ज है प्लस फोर, but in the case of PbSO4 यहाँ पे चार्ज कितना दे रखा है आपको देखिएगा टू प्लस है। इसका मतलब प्लस फोर से प्लस टू में कन्वर्जन हुआ है, इसका मीन्स क्या हुआ, रिडक्शन हो गया। तो कुल मिला के बात है, चाहे वो एनोड हो चाहे कैथोड हो, दोनों में क्या बनता है, लेड सल्फेट का फॉर्मेशन होगा। अब हम बात करते हैं कंप्लीट सेल रिएक्शन। तो आप देख सकते हैं जो वैल्यू यहाँ पर कट हो रही है उसको आप कट कर दीजिएगा, इसके बाद बाकी को हम ऐड करके प्रोडक्ट का फॉर्मेशन यहाँ पर कर देंगे। तो आप देखिए कैसे इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन यहाँ पे कट हो रहे हैं, आप देख सकते हैं। ओके, इसके बाद और यहाँ पे कोई कट होने की इसमें कंडीशन यहाँ पर नहीं है। इसके बाद देखिए ये Pb plus PbO2 plus SO4 two minus कितने यहाँ पर टू, तो Pb plus PbO2 two SO4 two minus, साथ में क्या यहाँ पर फोर एच प्लस है। This gives, ये देखो एक PbSO4 यहाँ पर गेन हो रहा था, एक PbSO4 यहाँ पर गेन हो रहा था, टोटल मिला के टू PbSO4 यहाँ पर फॉर्म हो जाएँगे, साथ में वाटर मॉलिक्यूल का एलिमिनेशन हो जाएगा। तो इस टाइप से कंप्लीट सेल रिएक्शन होगी जो एनोड और कैथोड दोनों के आपस में मिला के हमने यूज की है। ओके, अब आपका सेकंड जो टॉपिक है that is the nickel cadmium storage cell. तो पहले क्या था, हमने Lead-acid लिया था जहां पर लेड की ग्रिड थी और साथ में एसिड को हमने इलेक्ट्रोलाइट की तरह यूज किया था। अब यहाँ पर क्या निकल कैडमियम है, तो आप देखिए इसमें आप it consist of cadmium anode. इसका मतलब क्या, एनोड किसका है, कैडमियम का, इसका मतलब कैडमियम पर होगा oxidation. Okay, and metal grid containing nickel oxide as a cathode. और ध्यान दीजिएगा निकल ऑक्साइड है वो एक मेटेलिक ग्रिड के अंदर है, तो वो यहाँ पर किसका काम कर रही है, कैथोड का काम कर रही है। इसका मतलब इस पर क्या होगा, रिडक्शन होगा। ये आप इस टाइप से इसको समझ सकते हैं। अब बात करें इलेक्ट्रोलाइट की, तो यहाँ पर इलेक्ट्रोलाइट कौन है, KOH है। तो KOH का सॉल्यूशन मींस पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का सॉल्यूशन जो है हम इलेक्ट्रोलाइट की तरह इसको यूज कर सकते हैं। अब देखिए सेल रिएक्शन क्या है। एनोड पे देखिएगा कैडमियम था, cadmium plus two OH minus, ये कहाँ से आए, इलेक्ट्रोलाइट से आए। तो आप देख सकते हैं यहाँ से C D O H two का फॉर्मेशन होगा, साथ में इलेक्ट्रॉन रिमूव हो गए। इलेक्ट्रॉन रिमूव होना इसका मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर कैडमियम पे चार्ज कितना है, जीरो है, और यहाँ पर कैडमियम पे चार्ज कितना है, टू प्लस है। इसका मतलब जीरो से प्लस टू में कन्वर्जन हुआ, it means oxidation हो गया। I think clear है। इसके बाद हम बात करें कैथोड की, तो कैथोड पे देखिए क्या होता है। यहाँ पर निकल ऑक्साइड की जो क्या थी ग्रिड थी ना, उसमें जो भरा हुआ था किसमें, मेटेलिक ग्रिड के अंदर, तो निकल ऑक्साइड वाटर के साथ रिएक्शन करेगा, साथ में इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ आएंगे। तो आप देख सकते हैं इससे क्या बनेगा, N I O H two, nickel hydroxide, साथ में क्या हो रहा है, टू ओ एच माइनस यहाँ पर, यहाँ से वाटर मॉलिक्यूल से रिमूव होके यहाँ पे आ जाएंगे। अब आप देख सकते हैं यहाँ निकल पे चार्ज था प्लस का फोर, पर in the case of N I O H two इस पे चार्ज कितना आ जाएगा, प्लस का टू। इस टाइप से प्लस फोर से क्या हुआ, प्लस टू में कन्वर्जन हो गया। अब हम बात करते हैं कंप्लीट सेल रिएक्शन की। तो देखो क्या होगा कंप्लीट सेल रिएक्शन में आप क्या करेंगे, जो यहाँ पे वैल्यू कट रही है उसको कट कर दीजिए। जैसे मान लीजिएगा आप देख सकते हैं इस रिएक्शन के अंदर कि आप two electron two electron cut कर देंगे, OH OH यहाँ पे कट हो जाएगा। इसके बाद क्या बचा, C D plus N I O two plus two H two O, this gives C D O H two and N I O H two. It is the complete cell reaction of the nickel cadmium storage cell. ये सेल जनरली यूज कहाँ होते हैं, मोबाइल्स की battery के अंदर। ये आपको पता है मोबाइल्स की battery कितनी स्मॉल होती है, वह निकल की इसमें बनी होती है, निकल कैडमियम की। इस टाइप से हमने डिस्कस किया है Secondary Cell को, जो दो टाइप के थे, first is the lead acid and second is the nickel cadmium storage cell. और इनको दोबारा आप चार्ज कर सकते हैं, बार बार रिचार्ज इनको कर सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी को पास करके। Now the next topic is the corrosion. देखिए corrosion का मतलब क्या होता है, कई बार हम देखते हैं ना कि हमारे जो घर में रेलिंग होती है या फिर जो आयरन की या कोई मेटालिक जो आ, हमने कोई इक्विपमेंट बनाए होते हैं, तो उनकी जो सरफेस क्या होती है स्लोली स्लोली डिस्ट्रॉय हो जाती है। जैसे हम बात करते हैं आयरन की सपोज रेलिंग है, उस पर देखा हो कभी इसमें रस्ट लग जाता है।
तो मतलब रस्टिंग ऑफ आयरन होगी, दैट इज द corrosion. इसका मतलब वहाँ पर आयरन की सरफेस धीरे धीरे क्या खत्म हो जाएगी और वहाँ से क्या हो जाएगी वो, अ, आयरन जो है वहाँ की आयरन का अमाउंट धीरे धीरे इसमें वहाँ से कम हो जाएगा। इसी टाइप से हमसे मान लो कोई, अ, अपने जो ऑर्नामेंट्स होते हैं सिल्वर के, तो आपने देखे होंगे, तो उसका जो, अ, कलर है after some month after some years क्या होता है, वो थोड़ा सा मटमेला सा या फिर क्या होता है कि इसके अंदर टर्निशिंग हो जाता है, इसके अंदर कलर क्या सा चेंज हो जाता है। तो इसका मतलब वो क्या है, वहाँ से मेटेलिक सरफेस का डिस्ट्रॉय होना शुरू हो जाता है, दैट इज द corrosion. ऐसा होता क्यों है? Environmental factor, water vapour, CO2 आदि जो है फैक्टर इसके अंदर मेटल पर रिएक्ट करेंगे और मेटल पे क्या होता है, डिफरेंट टाइप की इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शंस होगी। इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शन से क्या होता है, वहाँ से मेटल का डिस्ट्रॉय अप होना शुरू हो जाता है। तो देखिएगा, the process of destroying up of a metal by the gases and the water vapours present in the air due to formation of certain chemical compounds is called as corrosion. इसका मतलब क्या है कि एयर में जो वाटर वेपर्स होती है, डिफरेंट टाइप की गैसेस होती है, उससे क्या होता है, किसी भी मेटेलिक सरफेस का धीरे धीरे डिस्ट्रॉय होना और उससे क्या होगा, नया केमिकल कंपाउंड्स का फॉर्मेशन होना, that is the corrosion. Example की बात करें हम, रस्टिंग ऑफ आयरन, आयरन का रस्टिंग होता है हम देखेंगे, इसका टॉपिक पूरा आपके सिलेबस में इसको हम डिस्कस करेंगे। Green coating on copper, copper पर ग्रीन ग्रीन कलर आ जाता है, इसमें कोटिंग हो जाती है। Tarnishing of the silver, silver जो है उसका जो कलर है वो तो टर्निश हो जाता है, इसका मतलब बदरंग हो जाता है, मटमिला सा हो जाता है, तो उसको हम बोलेंगे टर्निशिंग। अब देखिए corrosion इन एफई, मतलब आयरन में जो corrosion होता है उसको हम कहेंगे rusting of iron. Means corrosion in Fe is known as the rusting of iron. ठीक है, अब देखिए रस्टिंग ऑफ आयरन होता है क्या, इसको हम डिस्कस करेंगे। तो it's a very very, uh, important topic exam के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो देखिए corrosion in iron is known as rusting of iron. Okay, जो रस्टिंग ऑफ आयरन का मतलब क्या है, जो एफई में corrosion हो रहा है, मींस एफई की जो मेटेलिक सरफेस का स्लोली स्लोली डिस्ट्रॉय अप होना है, वो क्या होता है, रस्टिंग ऑफ आयरन होगा। अब देखिए जनरली रस्ट क्या होता है, एग्जाम में कई बार पूछते हैं what is the rust, rust क्या होता है। तो rust is the hydrated ferric oxide means F E two O three X S two. इसका मतलब क्या है कि आपने क्या किया कि आयरन था, आयरन का ऑक्सीडेशन हुआ तो इससे क्या बना, आयरन ऑक्साइड बना, इसके पास वाटर वेपर्स आई, उससे क्या हुआ, हाइड्रेटेड वाटर इसके अंदर आ गया, मींस वाटर ऑफ क्रिस्टलाइन इसके अंदर क्या हो जाएगा, ट्रैप हो जाता है आयरन ऑक्साइड के क्रिस्टल लैटिस में। तो इसमें एक्स एस टू मींस यहाँ पे कुछ वाटर मॉलिक्यूल भी अवेलेबल है। This is the rust. तो आप जब एग्जाम्स में क्वेश्चन आता है कि व्हाट इज द रस्ट, तो क्या देंगे, rust is the hydrated ferric oxide, इसका फॉर्मूला आप यूज करोगे F E two O three X S two and brown in colour. Okay, अब ऐसा होता क्यों है, देखिए यहाँ पे भी क्या इलेक्ट्रोकेमिकल सेल का फॉर्मेशन होगा, it means electrochemical cell reaction यहाँ पे भी होगी। It is a electrochemical phenomena.
In this process small electrochemical cell is formed on the surface of iron. Okay, इसका मतलब क्या है, आयरन की सरफेस पे क्या होगा, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल का फॉर्मेशन होगा। उस सेल फॉर्मेशन कैसे होता है, तो आयरन की सरफेस होगी, ऑक्सीजन आएगा, वाटर वेपर्स आएगा, बहुत सारी गैसेस और भी आएगी, उससे क्या होता है, कंप्लीटली इलेक्ट्रोकेमिकल सेल का फॉर्मेशन होगा। Now O2 and CO2 containing water sticks on the iron surface and the form electrolytic solution in which the redox reaction occurs. ये क्या कह रहे हैं कि O2 and CO2 containing water, ठीक है, वो क्या करता है, आयरन की सरफेस पर स्टिक करेगा, यहाँ पर अटैक करेगा, उसके बाद वहां पर क्या होगा, इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन का फॉर्मेशन होगा। वो सॉल्यूशन क्या फॉर्म होगा, इसको हम आगे केमिकल रिएक्शन में डिस्कस करने वाले हैं। और उस इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन में क्या होती है, रेडॉक्स रिएक्शन होगी, और रेडॉक्स रिएक्शन से क्या होगा, रस्ट का फॉर्मेशन होगा। Fe act as anode and oxidation occurs in it. Fe जो है यहाँ पर, Fe की जो सरफेस है ना, वो एनोड की तरह एक्ट करती है, और आपको पता है एनोड में ऑक्सीडेशन होगा, तो इसका मतलब आयरन के सरफेस पर क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा। Free electron participate in the reduction procedure. आपको पता है जब भी आयरन का ऑक्सीडेशन होगा, उससे इलेक्ट्रॉन जो फ्री होंगे वो क्या करेंगे, रिडक्शन प्रोसेस में क्या करते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं। ये आपको पहले से ऑलरेडी पता है। तो इस टाइप से क्या होता है, रस्टिंग ऑफ आयरन होगा। अब इसकी कुछ इलेक्ट्रोकेमिकल सेल रिएक्शन को डिस्कस करेंगे, फिर एक डायग्राम को डिस्कस करेंगे, वहां पर आपको पता लगेगा कि किस टाइप से रस्टिंग होता है आयरन के अंदर। Okay, now electrochemical cell reaction. अब देखिए एनोड पे क्या होगा, कैथोड पे क्या होगा, वो आपको डिस्कस करना। और आपको पता है एनोड पर होता है ऑक्सीडेशन, और आपको ये भी पता है कैथोड पर क्या होता है, रिडक्शन। ओके, तो आप देख सकते हैं Fe का कन्वर्जन हो रहा है Fe plus two plus two electron में। This is the oxidation reaction. इसके बाद देखिए कैथोड पे क्या हो रहा है, CO2 और H2O, ये वाटर वेपर्स है, ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो एनवायरनमेंट में होती है, दोनों आपस में रिएक्शन करके क्या बनाएंगे, H2CO3, this is the carbonic acid. ये सारा का सारा क्या होता है, इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन का प्रिपरेशन हो रहा है, ठीक है। और इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन में यहाँ पर क्या होगी, रिडक्शन रिएक्शन होगी यहाँ पर। ओके, इसके बाद देखिएगा कार्बनिक एसिड का डिकम्पोजिशन होगा H plus और कार्बोनेट आयन में, वाटर का डिकम्पोजिशन होगा H plus और OH माइनस आयन में। उसके बाद H plus electron को एक्सेप्ट करेंगे और क्या बनेंगे यहाँ पर, हाइड्रोजन बनेंगे। फिर हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके क्या बना लेंगे, H2O का फॉर्मेशन करेंगे। ये कैथोड पर रिएक्शन इस टाइप की होती रहती है। ओके, तो ये हो गया रिएक्शन। अब आप देखिए कंप्लीट रिएक्शन क्या होती है, समझिएगा। कंप्लीट रिएक्शन में क्या होगा, जो आयरन है ना O2 के साथ रिएक्शन करेगा, साथ में प्रेजेंस किसकी है, H plus आयन की, इससे बनेगा आपका Fe plus two. इसका मतलब पहले जो है आयरन Fe plus two ion में कन्वर्ट हो रहा है, साथ में यहाँ बनेंगे वाटर मॉलिक्यूल।
अब इसका क्या होगा, ये तो नॉर्मल रिएक्शन हुई ना, इसके अंदर सेल रिएक्शन हुआ। अब एक बात करें एटमॉस्फेरिक ऑक्सीडेशन, इसका मतलब क्या हुआ, पहले जो आयरन है ना, आयरन का कन्वर्जन हो गया एफ ई प्लस टू में। अब एफ ई प्लस टू क्या करेगा, एटमॉस्फेयर में जाएगा, तो इसके अंदर क्या होगा, एटमॉस्फेरिक ऑक्सीडेशन होगा। एटमॉस्फेयर में कौन है, फर्दर ऑक्सीजन गैसेस है और वाटर वेपर्स भी अवेलेबल है। इससे क्या होगा, इसका कन्वर्जन होकर F E two O three बनेगा और आपको पता है इस कंडीशन में एफ ई पे चार्ज कितना है, प्लस का थ्री है, ठीक है ना। तो F E plus three oxidation state में कन्वर्ट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर वाटर वेपर्स यहाँ पर रिएक्शन करेगी, तो ये वाटर जो है ना, ये वाटर इस F E two O three के क्रिस्टल लेटिस में जाके इंटरप्ट हो जाएँगे। तो इससे क्या बनेगा, F E two O three X S two O, इसको बोलेंगे हम रस्ट। क्या बोलेंगे, रस्ट बोलेंगे। This is the rust. और यही क्या होता है, जो आयरन की सरफेस पर फॉर्म होता है, इससे आयरन की सरफेस धीरे धीरे क्या होती है, डिस्ट्रॉय अप हो जाती है। तो ये होता है rusting of iron. This is the corrosion process. Okay, it is a very very important topic है जो रस्टिंग ऑफ आयरन एग्जाम्स में कई बार इसको पूछा भी जाता है, तो आप इसकी रिएक्शन को तो ढंग से आप देख लें। इसके बाद देखिए डायग्राम, इस डायग्राम में आपको शो किया गया किस टाइप से रस्टिंग हो रही है। देख लीजिएगा, ये कंप्लीटली आयरन की सरफेस है, आपको पता है आयरन है, इसको हम कहेंगे एनोडिक साइड। ओके, इसके बाद में एक साइड में क्या बनेगा, यहाँ पर इलेक्ट्रोलाइट का सॉल्यूशन फॉर्म होगा, इसको हम कहेंगे कैथोडिक साइड। और आपको पता है एनोडिक साइड में क्या होगा, Fe का कन्वर्जन हो रहा है Fe plus two में, तो ये हो जाए एनोड पर ऑक्सीडेशन हो गया। इसके बाद क्या होता है देखिए, यहाँ पर इलेक्ट्रोलाइट के सॉल्यूशन की साइड में क्या होगा, O two and H plus reaction करेंगे, साथ में एच टू ओ का फॉर्मेशन होगा और O2 का एच टू में फॉर्मेशन हो रहा है, आप देख सकते हैं। इसके बाद क्या होगा कि यहाँ से जो Fe plus two ion आपको मिले उसका वापस क्या होगा, एटमॉस्फेरिक ऑक्सीडेशन होगा। इससे क्या बनेगा, F E two O three बनेगा। F E टू थ्री के साथ क्या होंगे, वाटर मॉलिक्यूल जाके इसके इंटरस्टिशियल स्पेस में इंटरप्ट हो जाएँगे। इससे क्या बनेगा, एक्स एस टू हो गया, तो F E two O three X S two O, इसी को हम कहेंगे रस्ट। इस टाइप से आयरन में corrosion होता है। तो आज हमने टॉपिक डिस्कस किए हैं, that is the secondary cell. Secondary cell में हमने दो टाइप के सेल को डिस्कस किया, एक तो निकल कैडमियम Secondary Cell, एक हमने डिस्कस किया है lead-acid storage cell. उसके बाद हमने डिस्कस किया था corrosion को। तो इसी के साथ आपका Electrochemistry चैप्टर जो है वो कंप्लीट होता है। तो सारे लेक्चर्स आपको chemistry plus academy YouTube channel की जो प्लेलिस्ट Class 12 chemistry में आपको मिल जाएँगे, वहाँ से जाके आप सारे वीडियो को वॉच कर सकते हैं। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जरूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक कीजिए और आप जितना ज़्यादा ज़्यादा हो सके वीडियो को वॉच कीजिएगा, क्योंकि जितनी बार आप वॉच करेंगे उतना आपको कंसेप्ट ईजिली समझ में आएगा। तो देखते रहिए chemistry plus academy और एंजॉय कीजिए chemistry के साथ। Thank you so much.